गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Prakash Thakur आपका स्वागत करता हूं Intelligent Academy के इस ऑनलाइन video lecture में। बच्चों आज मैं इस लेक्चर में chemistry पढ़ाने वाला हूं। ये chemistry का लेक्चर थर्ड है, थर्ड लेक्चर है ये, इससे पहले दो ऑलरेडी दे चुका हूं। तो चलिए हम लोग ये शुरू करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है chemistry में वो है मैटर एंड इट्स क्लासिफिकेशन और टाइप्स, जिसको आपको होगे। आज हम लोग पढ़ेंगे पदार्थ और उसके कितने प्रकार होते हैं, उसे कैसे अलग अलग प्रकारों में बांटा गया है, उन सब चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे हम लोग। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों। देखिए सबसे पहले पॉइंट आता है मैटर क्या होता है, व्हाट इज़ मैटर या पदार्थ किसे कहते हैं। तो एक सेंटेंस में अगर आप मैटर को क्लासी बताओगे उसकी डेफिनेशन तो सिंपल होता है। मैटर का मतलब होता है एवरीथिंग, एवरीथिंग, ये जो दुनिया में कुछ भी, इस पूरे ब्रह्मांड में, पूरे यूनिवर्स में हर एक वस्तु, हर एक चीज़ जो है ना वो क्या है, मैटर है। Everything in this universe is matter. ये बात हमें अच्छी तरह से समझ लेनी है कि हर चीज़ क्या है, मैटर है। अब अगर हर एक चीज़ मैटर है तो उसकी जो प्रॉपर्टीज़ होती है वो मैटर की भी प्रॉपर्टीज़ होगा, समझ रहे हो ना। यानी कि अगर दुनिया में हर चीज़ मैटर है तो उन चीज़ों की, हर चीज़ का जो भी प्रॉपर्टीज़ होता है वही पदार्थ के भी प्रॉपर्टीज़ होंगे। तो समझते हैं। देखिए अब पदार्थ में सबसे पहले कुछ कुछ पॉइंट्स लेते हैं, मैं यहाँ पे विजुअल दिखाता हूँ, उसके थ्रू जाएंगे। Matters का मतलब होता है जिसमें वेट या मास हो। तो अगर किसी वस्तु में वेट है, वजन है, देखिए, तो वो चीज़ें क्या हो जाता है, आपका मैटर हो जाता है। तो हमें ये बात ध्यान रखना है। उसके बाद अगर किसी चीज़ में, देखिए पहला तो था वेट, उसके बाद वेट के बाद जो पॉइंट आता है मैटर का वो ये होता है कि भाई जो ना स्पेस ऑक्यूपाई करे, जो स्थान को घेरता है। तो ये भी कुछ फर्नीचर्स हैं, इनसे क्या होता है, स्पेस क्या होता है, ये कुछ ना कुछ जगह तो चाहिए। अगर आप टेबल फर्नीचर्स वगैरह कहीं रखोगे तो भाई कुछ ना कुछ स्पेस, कुछ ना कुछ जगह तो चाहिए उसको रखने के लिए। तो क्या करता है मैटर, स्पेस ऑक्यूपाइज, यानी कि स्थान को घेरता है। दूसरा पॉइंट हो गया जो प्रेशर एक्सर्ट करता हो, जो प्रेशर लगाता हो, जो दबाव लगाता हो। तो जैसे हवा होता है, एयर है, ये प्रेशर लगाता है हवा, तो ये भी मैटर ही होता है। एयर भी एक तरह का मैटर है, ऐसा नहीं कि वो मैटर नहीं है। तो वो हो गया आपका। उसके बाद जो क्रिए ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करे, यानी कि आप उसको नॉर्मल बोलोगे तो जो अवरोध पैदा करता है, यानी कि अगर आप किसी चीज़ को, किसी सामान को एक जगह से दूसरे जगह हटाओगे तो उसके लिए आपको क्या करना है, वो अवरोध पैदा करता है, यानी कि वो अपने स्थान पे बना रहता है। अगर आप उसे हटाओगे तो आपको उतनी एनर्जी पावर लगाना पड़ेगा, तो उतनी पावर लगाओगे, यानी कि वो जितना अवरोध करता है। अवरोध का मतलब एक तरह समझो ना, फ्रिक्शन भी कह सकते हो। कोई सामान मान लो एक टेबल है रखा हुआ है, तो वो उसको अगर आप उसको खिसकाओगे आगे पीछे कहीं पे भी, तो क्या होगा कि वो उस अवरोध पैदा करता है अपने आप में, यानी कि वहाँ फ्रिक्शन होता है, जो फर्श होता है उसके साथ उसका फ्रिक्शन है। अब वो फ्रिक्शन से ज़्यादा, जितना फ्रिक्शन फोर्स है उससे ज़्यादा फोर्स जब आप लगाते हो तभी वो चीज़ें क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह हट जाएगा, यानी कि खिसकता है। तो वहाँ हर एक चीज़ जो मैटर है अपने आप को अवरोध तो करता ही है। तो ये एक प्रॉपर्टीज़ है। तो ये सभी प्रॉपर्टीज़ मैटर है। उसके बाद एक रूल ये भी है कि जो मैटर है वो क्या करता है भाई, जो लॉ ऑफ इनर्शिया या आपने न्यूटन का फर्स्ट लॉ जिसको कहेंगे उसको ही थोड़ा सा आ, मतलब चेंज करके लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोलते हैं। ऐसे इनमें कोई खास फर्क नहीं है। तो लॉ ऑफ इनर्शिया आप जानते हो, उसके बारे में फिजिक्स में हम डिटेल में पढ़ाई करेंगे, उसको फॉलो करें। तो इन चीज़ों को हम लोग क्या कहते हैं, मैटर कहते हैं। ये सभी चीज़ें क्या है, आपका मैटर के अंदर आ जाता है। चलिए बच्चों, अब हम लोग मैटर को क्लासीफाई कैसे कैसे करेंगे उसके बारे में समझ लेते हैं। तो मैटर को दो तरीके से हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं, फिजिकली, केमिकली। ठीक है, फिजिकली और केमिकली दो तरीके से इसको क्लासीफाई कर सकते हैं। अब फिजिकल में क्या क्या आता है समझते हैं। देखिए, फिजिकली अगर आप मैटर को क्लासीफाई करोगे तो उसमें तीन आते हैं, Solid, liquid और gas. Solid, liquid और gas आता है। तो Solid को हम लोग कहते हैं ठोस, liquid को कहते हैं द्रव्य, gas को gas ही कहते हैं। उसके बाद Solid के भी दो अलग पार्ट होते हैं, crystalline, Amorphous. crystalline को क्रिस्टलीय कहते हैं, Amorphous को अक्रिस्टलीय कहते हैं। अब हम केमिकल वाले पार्ट में आते हैं। तो केमिकल वाले पार्ट में क्या होता है, इसको सबसे पहले दो तरीके से क्लासीफाई करेंगे। एक होता है Pure substance और एक होता है Mixture. Pure substance और Mixture. तो Pure substance के भी दो पार्ट होते हैं, एक होता है एलिमेंट, दूसरा होता है आपका ये Compound. एलिमेंट और Compound होते हैं। अब एलिमेंट के भी तीन अलग पार्ट्स होते हैं, Metal, Non metal और Metaloids. Metal, Non metal और Metaloids. तो ये एलिमेंट के। Compound के भी दो अलग पार्ट्स होते हैं, Inorganic compound और organic compound. ये Compound हो गया। उसके बाद हम लोग Mixture में आते हैं। Mixture के भी दो अलग अलग पार्ट्स होते हैं, होमोजेनियस और हेट्रोजीनियस। Homogeneous mixture का मतलब होता है समांग मिश्रण, हेट्रोजीनियस का मतलब होता है विषमांग मिश्रण। उसके बाद जो Elements वगैरह भी हमने पढ़ा, Elements को तत्व कहते हैं, Compound को यौगिक कहते हैं। उसके बाद जो भी पार्ट्स है मैं सबको आपको बाइलिंगुअली तो दिखा ही रहा हूँ, हिंदी इंग्लिश दोनों में। अब एक एक करके हम लोग इन सभी के प्रॉपर्टीज़ के बारे में स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले जो मैं बताने वाला हूँ, हम Solid पे आते हैं। पहला फिजिकल पार्ट से Solid, liquid, gas की प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे। फिर इधर आके हम लोग Pure substance और Mixture की प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे, element, metal, non metal, metalloids, इन सब चीज़ों के बारे में स्टडी करेंगे। तो आप पूरे वीडियो को देखिए, एक एक करके हम सभी चीज़ों पर आते हैं। तो बच्चों, अब हम लोग Solid के बारे में थोड़ा सा स्टडी कर लेते हैं।
Solid क्या होता है? Solid के कुछ प्रॉपर्टीज हम लोग स्टडी करेंगे। Solid का मतलब होता है, देखो अगर मैं एग्जाम्पल के थ्रू जाऊँ, मैं एक आयरन कोन यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है, आयरन यानी कि लोहे का एक शंकु जिसे कहते हैं, उसके एग्जाम्पल के थ्रू जाते हैं। तो अब देखिए इसका क्या होगा, इसका जो मास है वो क्या है, डेफिनेट है। इसका जो वजन है एक तरह से वेट या मास क्या है, डेफिनेट है। जो भी होगा दो चार पाँच के जी का वो डेफिनेट है, वो बदलता नहीं रहता है। उसके बाद इसकी वॉल्यूम देखिए आप, वॉल्यूम भी क्या है इसका, डेफिनेट है, वॉल्यूम में भी कोई चेंजेस नहीं होता अपने आप। और इसका शेप भी, इसका जो शेप है वो भी क्या है, डेफिनेट है। तो हम ये बोल सकते हैं कि किसी भी Solid का मास, वॉल्यूम और शेप क्या होता है, डेफिनेट होता है। उसके बाद Solid जो चीज़ होती है वो हार्ड होता है। कोई भी Solid चीज़ ले लो आप, कोई फर्नीचर, कोई लोहे की चीज़ या कोई एल्यूमिनियम, ये सब क्या होते हैं, हार्ड होते हैं भाई, सॉफ्ट नहीं होते, हार्ड होते हैं। उसके बाद अगर हम Solid की बात करें तो Solid के कुछ प्रॉपर्टीज होता है। इंटरमॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर जो होता है ना, उनका फोर्स यानी कि इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स जिसको आप कहेंगे वो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। इसका चलिए सिंपली समझते हैं, यानी कि एक जैसे ये लोहे का कोन है, इसकी ये भी बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टिकल्स से बना हुआ, आयरन के बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल्स से बने हुए हैं। तो अगर छोटे-छोटे पार्टिकल के बने हैं ना, तो इसका जो स्ट्रक्चर है इंटरनली, इसका जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं वो सभी एक दूसरे से बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स से जुड़े हुए रहते हैं, बहुत ही स्ट्रॉन्ग फोर्स से एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं। तो इसीलिए ये तभी ये इतना Solid होता है। तो ये इसमें ये बोला जा सकता है कि कोई भी Solid चीज़ जो होता है ना, ठोस जिसे हम लोग बोलते हैं, यानी कि ठोस के इंटरमॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर या अंतराण्विक जिसको आप कहोगे बल, बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, बहुत जो है ना हाई लेवल का होता है। उसके बाद एक और पॉइंट आता है कि इंटरमॉलिक्यूलर जो आप स्ट्रक्चर कहते हो उसके बीच में डिस्टेंस बहुत कम होता है, यानी कि ठोस में, Solid में अंतराण्विक जो आप कहो कि अंतराण्विक जो इससे पहले हमने बल पढ़ा, बहुत स्ट्रॉन्ग बल होता है, और उसके बाद इसके जो इंटरमॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर होते हैं वो भी क्या होते हैं, उनके बीच में डिस्टेंस जो है बहुत कम होता है। आप देखिए यहाँ पे उनके बीच में क्या है, डिस्टेंस बहुत कम, एकदम सब एक दूसरे से चिपके हुए रहते हैं इसके सारे जो मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है। तो इनके यानी कि मॉलिक्यूल्स के बीच में डिस्टेंस जो है बहुत कम होता है। मॉलिक्यूल्स जो होते हैं उसके आपस में बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स से जुड़े हुए रहते हैं Solid में। ये इनकी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है। इन्हीं दोनों प्रॉपर्टीज यानी कि स्ट्रॉन्ग फोर्स से जुड़े हैं और इनके बीच में डिस्टेंस बहुत कम होता है, जिस वजह से ये बिल्कुल Solid बन पाते हैं। उसके बाद अगर आप मान लो इसके अंदर अगर वाइब्रेशन होता भी है तो इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो अपने मीन पोजीशन, मतलब जहाँ है वहाँ से थोड़ा बहुत ऐसे ऐसे करके ही वाइब्रेट करते हैं। ऐसा नहीं कि यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ नहीं हो जाते, ऐसा होता तो ये Solid नहीं होते। तो उसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो क्या करते हैं, अपने मीन पोजीशन पे ही वाइब्रेशन करते हैं, ना कि बहुत डिस्टेंस होता है, क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स से जुड़े हुए होते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल प्रॉपरली वेल मैनर्ड होते हैं, इनका जो स्ट्रक्चर होता है वेल मैनर्ड होता है, बहुत ही प्रॉपरली शेप में होता है। तो ये चीज़ें हैं एक Solid के कैरेक्टरिस्टिक, इससे हमें पता चलता है कि Solid क्या होता है। समझ गया आप लोग, ठीक है। अब चलिए हम लोग liquid पे आ जाते हैं। तो liquid में जस्ट इसके हिसाब से रहेगा। देखो liquid में क्या होता है, शेप फिक्स नहीं होता, उसका जो शेप है जो वो फिक्स नहीं होता है, क्योंकि उसे ग्लास में रखोगे ग्लास जैसा, बाल्टी रखोगे बाल्टी जैसा हो जाता है, टब में रखोगे टब जैसा हो जाता है। तो liquid का शेप फिक्स नहीं होता है, लेकिन liquid का वॉल्यूम फिक्स होता है। liquid का जो वॉल्यूम है वो जो अगर आप निकालोगे, अगर किसी बकेट में, बाल्टी में या ग्लास में किसी में पानी रख के उसका वॉल्यूम निकालोगे तो वॉल्यूम क्या होता है, फिक्स, वो कम नहीं होता है। अगर एक लीटर दूध या पानी है आपके पास किसी चीज़ में और उसको किसी दूसरे बर्तन वगैरह में, यूटेंसिल्स में रखोगे तो भी वो एक लीटर ही रहेगा, कम नहीं होगा। तो liquid की प्रॉपर्टीज़ क्या है कि उसके liquid के जो है वॉल्यूम फिक्स्ड होता है, शेप फिक्स नहीं होता। उसके बाद liquid में क्या होता है, इंटरमॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर थोड़े दूर दूर होते हैं। ठोस में क्या था, Solid में कि इंटरमॉलिक्यूलर जो या मॉलिक्यूल्स जिसे आप अब कहेंगे ना, उसके अंदर जो अंतर आणविक या अंतर में जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो दूर दूर होते हैं liquid में थोड़ा सा। ठोस में क्या होता है, एकदम पास पास होते हैं, liquid में थोड़ा सा डिस्टेंस पे होते हैं। उसके बाद जो अंतर आणविक बल है, ठीक है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स जिसे कहते हैं हम लोग, वो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स अंतराण्विक बल जो है थोड़ा सा कम रहता है ठोस के हिसाब से, या थोड़ा ज़्यादा ही कम बोल सकते हो ठोस के कंपैरिजन में, यानी कि Solid के कंपैरिजन में इसमें liquid में इंटर मॉलिक्यूलर जो फोर्स होता है वो कम होता है। उसके बाद इसके जो पार्टिकल्स भी होते हैं वो भी दूर दूर होते हैं। Solid में सारे पार्टिकल्स पास पास होते हैं, इसमें थोड़े दूर दूर होते हैं। तो ये हो गया कैरेक्टरिस्टिक आपका liquid का, ठीक है, ये liquid है। gas में सेम अगर हम बात करें तो gas का तो और भी है ऐसे ही कि इसके gas में सबसे पहला क्या होता है, शेप साइज फिक्स नहीं होता, कहीं भी जा सकता है, कुछ भी रह सकता है। उसके बाद gas के इंटरमॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर की भी बात करोगे अगर आप, तो अंतराण्विक बल फोर्स बहुत कम होता है, यानी कि gas के पार्टिकल्स एक तो बहुत दूर दूर होते हैं, gas के जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत दूर दूर होते हैं आपस में, और उनके बीच में जो फोर्स होता है, जो बल होता है, वो भी बहुत कम होता है। तो बहुत दूर दूर होते हैं, बल बहुत कम होता है, इसलिए gas कहीं भी चला जा सकता है, इधर उधर देख ही रहो, पूरे रूम में हर जगह हवा gas भरी हुई है, पूरे जो हमारा एटमॉस्फेयर है गैसों से भरा हुआ है।
तो gas के ये है, यानी कि सबसे बेस्ट अगर आप बोलोगे Solid में सारे स्ट्रक्चर, इतना ही समझ लो। देखो Solid liquid gas की अगर बात करें, Solid में तो क्या होता है, शेप साइज फिक्स होता है, वॉल्यूम फिक्स होता है, वेट फिक्स होता है। liquid में वॉल्यूम फिक्स होता है। उसके बाद liquid में क्या क्या है कि मतलब चलो कंपैरिजन करें, Solid में जो है उसके पार्टिकल्स एकदम पास पास रहते हैं, liquid में थोड़ा दूर रहता है, और gas में बहुत ज़्यादा डिस्टेंस में रहता है उसके पार्टिकल्स, ठीक है। उसके बाद हमने बात किया इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स जो है, अंतराण्विक बल जिसको कहते हैं। Solid में बहुत स्ट्रॉन्ग बल होता है, इसलिए बिल्कुल Solid होते चीज़ें। liquid में थोड़ा सा उससे कम होता है, तो liquid पानी भी पास पास रहते हैं, एक दूसरे से मिले रहते हैं, दूर दूर नहीं होते, तो थोड़ा कम होता है। लेकिन gas में बिल्कुल कम होता है, इसलिए gas क्या रहते हैं, बहुत दूर दूर होते हैं। तो ये सारी चीज़ें कंपैरिजन था Solid, liquid और gas के ऊपर। हालांकि डायरेक्टली इसी के ऊपर क्वेश्चन आएगा ऐसा भी नहीं है, आगे मैं बताऊंगा Solid liquid gas के बहुत सारे और प्रॉपर्टीज़ की हम लोग बात करेंगे। जैसे Solid के ही दो प्रॉपर्टी होता है, crystalline और Amorphous, उसकी बात करेंगे। फिर इस Solid liquid के ऊपर बहुत सारे और फेनोमेनन लगते हैं, हम लोग बात करेंगे, मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, इन सब चीज़ों को कवर करेंगे। फिर हम लोग Elements, Compound इसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो धीरे धीरे करके सभी चीज़ों को कवर करते हैं। बच्चों अब हम लोग Solid के दो पार्ट्स यानी कि crystalline और Amorphous, crystalline को क्रिस्टलीय कहते हैं हिंदी में और Amorphous को अक्रिस्टलीय कहते हैं, इसके बारे में स्टडी कर लेंगे। तो चलो मैं दोनों कंपैरिजन वाइज जाते हैं, हम कंपेयर करते जाएंगे यहाँ पे crystalline और Amorphous को। देखिए crystalline जो होता है ना, ये बिल्कुल Solid होता है, बिल्कुल Solid, और Amorphous उतना हार्ड नहीं होता है। crystalline बिल्कुल एक हार्ड कहोगे, हार्ड होता है, और Amorphous जो होते हैं उतने हार्ड नहीं होते हैं। दूसरा, crystalline के जो पार्टिकल्स होते हैं आपस में बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स से जुड़े हुए रहते हैं, जबकि Amorphous के जो आप पार्टिकल्स होते हैं वो थोड़ा सा इससे कम स्ट्रॉन्ग फोर्स से जुड़ा हुआ होता है। उसके बाद crystalline जो होते हैं, इसके crystalline के जो इंटरमोलिकुलर स्ट्रक्चर होता है वो एकदम पैटर्न्ड में होता है, पैटर्न्ड यानी कि crystalline में क्या होता है, उसके जो स्ट्रक्चर होता है बिल्कुल एकदम स्ट्रेट वे में प्रॉपरली मैनेज होता है, जबकि Amorphous में क्या होता है, उसके पार्टिकल्स टेढ़े मेढ़े होते हैं, थोड़ा कोई इधर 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 ऐसा करके टेढ़े मेढ़े। तो crystalline में बिल्कुल परफेक्टली मैनेज होते हैं, सीरीज में होता है, सीक्वेंस में होते हैं पार्टिकल्स, और Amorphous में सीक्वेंस और सीरीज में पार्टिकल्स नहीं होते हैं। उसके बाद crystalline में उसका जो पार्टिकल्स होते हैं वो थोड़े एकदम नज़दीक नज़दीक होते हैं, पास पास होते हैं। crystalline के पार्टिकल्स एकदम बिल्कुल पास पास होते हैं, जबकि Amorphous के पार्टिकल थोड़े दूर दूर होते हैं। उनके बीच का जो डिस्टेंस है, Amorphous के बीच का डिस्टेंस थोड़ा ज़्यादा होता है। तो ये मेनली है, crystalline परफेक्ट Solid होता है, ये उतना परफेक्ट Solid नहीं होता है, इसको हार्ड कह सकते हैं। Amorphous क्या होता है, सॉफ्ट होता है, ठीक है। और इसके जो पार्टिकल्स होते हैं सब crystalline के पार्टिकल सीरीज में होते हैं, मतलब एक सीक्वेंस में रहते हैं सारा। आप यहाँ देख भी रहे crystalline Amorphous के, मैं यहाँ पे दे रहा हूँ कि पार्टिकल्स कैसे होते हैं।
तो और Amorphous के पार्टिकल सीरीज सीक्वेंस में नहीं होते हैं। crystalline में सभी एकदम परफेक्टली लाइन में अरेंज होते हैं, इसमें क्या होता है, टेढ़ा मेढ़ा होता है। उसके बाद crystalline में क्या हो जाता है कि उनके पार्टिकल्स के बीच का जो डिस्टेंस है बिल्कुल नहीं के बराबर होता है, सब परफेक्टली जुड़े हुए रहते हैं। और Amorphous में उसके बीच में थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस होता है। तो ये मेजरली डिफरेंस है crystalline और Amorphous का। अब crystalline के कुछ एग्जांपल्स होते हैं, जैसे आयरन हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, ये जो Solid जितने भी है, ये मेटल्स वगैरह, कुछ नॉन मेटल्स भी होते हैं, तो ये सारे क्या होते हैं मैं एग्जाम्पल्स में यहाँ बता रहा हूँ आपको। तो ये होते हैं crystalline. Amorphous में क्या होता है, जैसे रबर हो गया, आप जानते हैं सॉफ्ट होता है, प्लास्टिक जानते हैं सॉफ्ट होता है, रबर, प्लास्टिक, जेल, ये सारी चीज़ें क्या होते हैं Amorphous. और जो है आयरन, उसके बाद आपका ये एल्यूमिनियम, ये सारे क्या होते हैं, डायमंड वगैरह जो है, ग्रेफाइट होता है Amorphous, और ये डायमंड वगैरह जो होता है वो crystalline होता है। डायमंड कितना हार्ड होता है आपको पता ही है, डायमंड से हम लोग ग्लास को काटते हैं और ग्लास जो होता है वो क्या होता है, Amorphous में होता है। तो ये मेजरली डिफरेंस है crystalline और Amorphous के बीच में। तो।